Hey there, this is MrKrish and welcome to my channel MrKrish OntheGo. Hope you guys are doing absolutely fine. So अभी बज रहा है 5:12 इन द मॉर्निंग और तो यहाँ पर चल रहा है पार्शियल लॉकडाउन, इसीलिए मोस्टली घर पर ही हूँ, इसलिए वीडियो आने में थोड़ा डिले हो गया। अभी एक सवाल बहुत सारे लोगों के मन में है कि क्या एफ जेड वर्जन 3 से आप ऑफ रोड कर सकते हैं, is it a good off roader और can it off road. So आज इसी टॉपिक के ऊपर बात करते हैं, क्या है इस बाइक का ऑफ रोडिंग कैपेबिलिटी। आ, मैंने उतना ज़्यादा ऑफ रोड नहीं किया है बाइक के साथ, बट मेरे वर्जन 2 के साथ कुछ एक्सपीरियंस रहा है। सो, अभी ऑफ रोडिंग एक बहुत ही ज़्यादा ट्रेंडिंग टॉपिक है, बट बिफोर ऑफ रोडिंग या बिफोर एडवेंचर टूरिंग आपको ये ध्यान में रखना पड़ेगा कि बाइक का बहुत सारे कैटेगरीज होता है। ये जो F Z S version 3 BS6 का जो मॉडल है जो मेरे पास है या आपके पास है, ये बाइक एक स्ट्रीट फाइटर और नेकेड बाइक है। तो बाइक में बहुत सारे कैटेगरीज आपको देखने को मिलता है, स्पोर्ट्स, स्ट्रीट फाइटर और naked, adventure touring model, off roading model, cruiser model, ऐसे बहुत सारे मॉडल्स में डिफरेंस होता है। और ये जो डिफरेंट मॉडल है डिफरेंट ट्रेंड के लिए बना हुआ होता है। जो स्पोर्ट्स मॉडल होता है वो मेनली स्पोर्ट्स के लिए होता है। आप सुपर फास्ट हाइपर राइडिंग या सुपर फास्ट राइडिंग करोगे, इसीलिए स्पोर्ट्स मॉडल बना हुआ होता है। ये जो स्ट्रीट फाइटर और नेकेड मॉडल है ये मेनली सिटी में या ओकेशनल टूरिंग के लिए आप यूज़ कर सकते हैं। जो एडवेंचर टूरर बाइक है वो बाइक से आप टूर भी कर सकते हो, उसके साथ ऑफ रोडिंग भी कर सकते हो। जो क्रूज़र बाइक है वो भी मेनली टूरिंग के लिए बना हुआ होता है, कंफर्टेबल टूरिंग। ऐसे बहुत सारे बाइक में कैटेगरीज होता है। अब ऑफ रोडिंग में क्या होता है, बैड पैचेस ऑफ रोड्स, ख़राब टेरेन होता है जहाँ पर आपको ख़राब रास्ते से बाइक को ले जाना पड़ता है, उबड़ खाबड़ रास्ता होता है, ऐसा नॉर्मली ऑफ रोड टेरेन के अंदर पड़ता है। ऑफ रोड के लिए जो बेस्ट बाइक है लोअर सीसी कैटेगरी में हिमालयन आता है, एक्सपल्स 200 आता है, या अगर आप हायर सीसी कैटेगरी में चले जाओ तो आपको बहुत सारे ऑप्शंस देखने को मिल जाएगा। बट ये जो एफ ज़ेड एस वर्जन 3 है ये ऑफ रोड बाइक नहीं है, ये एक स्ट्रीट नेकेड बाइक है। ऑब्वियसली आप इससे ऑफ रोड कर सकते हो, but this is not recommended, क्योंकि मेरे पास वर्जन 2 था और वर्जन 2 वर्जन 3 में उतना ज़्यादा डिफरेंस नहीं है इंजन वाइज, या आप कहो बाइक का जो सिटिंग पोस्चर या बाइक का जो हैंडलिंग, उनमें उतना ज़्यादा डिफरेंस नहीं है, थोड़ा बहुत डिफरेंस है। Overall they are same. Version 2 में मैं, मैंने बहुत सारे ऑफ रोडिंग करने का कोशिश किया था, बहुत सारे ख़राब रास्ते पर बाइक को लेकर गया। बाइक परफॉर्म अच्छा करता है लेकिन बहुत सारे फ्लॉज है उनमें, वही फ्लॉज के बारे में मैं आज बात करूंगा। फर्स्ट ऑफ ऑल ऑफ रोडिंग के लिए आपको चाहिए डुअल पर्पस टायर्स।
FZ में जो टायर आता है वो रोड टायर्स है। ये जो टायर का सेट है इससे आप बाइक बाइक को भगा सकते हो, हाईवे पे ले जा सकते हो, सिटी में चला सकते हो, कोई किसी भी तरह का प्रॉब्लम आपको नहीं होगा, बहुत ही अच्छा ग्रिप मिलेगा। बट जब भी आप बाइक को किसी भी ऑफ रोड टेरेन पर आप जब ले जाओगे तो इसका परफॉर्मेंस डिटोरिएट करता है कि उतना ज़्यादा अच्छा परफॉर्म नहीं करता है। क्योंकि वर्जन थ्री को भी मैंने लेकर गया था एक बार, बारिश हो रहा था और रास्ते में बहुत सारा पानी और उसके साथ मड भी था, तो उतना अच्छा परफॉर्म नहीं कर रहा था। एबीएस है इसलिए ब्रेकिंग ठीक ठाक हो रहा था, बट टायर का ग्रिप थोड़ा कम हो गया था। पीछे में, पीछे का टायर में जब भी मैं ब्रेक कर रहा था तो टायर स्किड कर रहा था। सो ऐसा एक प्रॉब्लम ऑफ रोडिंग में होता है। प्लस ऑफ रोड बाइक्स का जो सस्पेंशन ट्रेवल होता है वो ज़्यादा होता है, प्लस उसका ट्यूनिंग थोड़ा सा अलग होता है। बट ये जो F Z S version three है इसका जो suspension travel first of all कम है, प्लस उसके साथ इसका ट्यूनिंग रोड ओरिएंटेड है, सिटी और हाईवे के लिए बहुत ही सूटेबल है। बट अगर ज़्यादा ऑफ रोड करोगे तो ऑयल सील ब्रेक होने का चांसेस रहता है। मेरे जो वर्जन टू है वहाँ पर बहुत सारे बार ऑयल सील ब्रेक हुआ था, सो ज़्यादा ऑफ रोड करोगे तो ऐसा सस्पेंशन पर इफेक्ट पड़ता है। थर्ड पॉइंट इज़ कि आप सैडल कर सकते हो इस बाइक पे। आंसर इज़ नो, क्योंकि सैडल करने के लिए जो पोस्चर चाहिए होता है, जो हैंडल बार का हाइट, सीट का हाइट, फुट पेग का पोजीशन जो होना चाहिए वो इस बाइक में नहीं है। इस बाइक का फुट पेग का पोजीशन थोड़ा पीछे है, हैंडल बार थोड़ा डाउन है। सो एक स्ट्रीट काइंड ऑफ जो मेनली स्ट्रीट बाइक में जैसा सिटिंग पोस्चर होता है ऐसा सिटिंग पोस्चर आपको मिलेगा। ऑफ रोड बाइक में जैसा सिटिंग पोस्चर होता है, ऊंचा हैंडल बार, मिडिल सेट जो फुट पेग होता है, और उसके साथ जब आप सैडल करोगे तो आपका जो बॉडी पोस्चर है वो एकदम सीधा रहेगा। आप हैंडल बार पे हाथ रख के सीधा खड़े रह के आप सैडल कर सकते हो। बट इस बाइक में आप सीधा खड़े नहीं रह सकते बाइक के ऊपर, आपको थोड़ा सा झुकना पड़ेगा। सो ये बाइक प्रॉपर नहीं है सैडल करने के लिए। And at the end of the day सभी ऑफ रोडिंग करना चाहते हैं, सभी जो वेरियस टाइप्स ऑफ बाइक है लाइक डोमिनर, पल्सर 220, ये FZ या बहुत सारे जो स्ट्रीट बाइक है, स्ट्रीट बाइक को लेकर भी बहुत सारे लोग ऑफ रोड करते हैं या आप कर सकते हो, ऐसा नहीं कि आप कर नहीं सकते। बाइक का जो टायर है वो डुअल पर्पस टायर में आप चेंज कर सकते हो, उससे ग्रिप ज़्यादा अच्छा हो जाएगा। बट बट ऐसे बहुत सारे चीज़ें जिसको जिसको ध्यान में रखते हुए आपको ऑफ रोडिंग करना चाहिए। ऑफ रोडिंग के लिए स्पेसिफिक बाइक होता है, जैसे मैंने कहा कि हिमालयन होता है, एक्सपल्स 200 है, ऐसे बहुत सारे बाइक्स है off roading related. Off roading purpose के लिए ये सब बाइक बनाया गया है। सो, अगर आपको प्रॉपरली ऑफ रोडिंग करना है तो I suggest you go for that kind of bikes. अगर आपको FZ खरीदना है तो ऑफ रोडिंग ज़्यादा करेंगे तो बाइक में इफेक्ट पड़ेगा। F G S version three का जो ग्राउंड क्लियरेंस है वो सिटी के लिए सेट किया गया है। सो सो प्योर ऑफ रोड में बाइक का बेली स्क्रैप हो सकता है और ऐसे बहुत सारे प्रॉब्लम्स आपको देखने को मिलेगा। और ऑफ रोडिंग में एक बहुत ही इंपॉर्टेंट चीज़ है स्पोक का टायर। स्पोक टायर क्या करता है कि जो ख़राब रास्ता होता है, जो बैड टेरेंस होता है, उसका जो जो झटका लगता है वो ज़्यादा अच्छे से एब्जॉर्ब करता है इन कंपेयर टू एलॉय व्हील्स। और उसके साथ और एक प्रॉब्लम है कि ज़्यादा बड़ा गड्ढा होगा या ज़्यादा ख़राब ऑफ रोड का पैच होगा तो एलॉय व्हील्स टूट भी सकता है, बट स्पोक व्हील टूटेगा नहीं, बेंड हो सकता है, उसे आप ठीक कर सकते हो। बट एलॉय व्हील अगर टूट जाए तो बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम होगा। एलॉय व्हील टूटने से वो एलॉय आपको चेंज करना पड़ेगा, उसके साथ हवा भी निकल जाएगा, बहुत ही ज़्यादा प्रॉब्लम होगा क्योंकि ये सब ट्यूबलेस टायर्स होता है। सो, ऐसे बहुत सारे चीज़ है जो ऑफ रोडिंग में मायने रखता है। So FZS is a very capable bike. आप इससे लॉन्ग टूर कर सकते हो, आप इसे सिटी में इजीली राइड कर सकते हो। इसके ऊपर मैंने वीडियो बनाया है, आप देख सकते हो, आप जाके चेक चेक भी कर सकते हो, मैं डिस्क्रिप्शन में लिंक दे दूंगा। बट ये प्रॉपर ऑफ रोडर नहीं है, आप इससे ऑफ रोडिंग कर सकते हो, थोड़ा बहुत ऑफ रोडिंग कर सकते हो, ज़्यादा ऑफ रोड मत कीजिए, बाइक में प्रॉब्लम होगा, बाइक में इफेक्ट पड़ेगा। जैसा मैंने कहा कि ऑयल सील ब्रेक हो सकता है, सस्पेंशन में इफेक्ट पड़ सकता है, आप इजीली सैडल नहीं कर पाओगे तो आपका जो बॉडी पॉस्चर है उसमें इफेक्ट पड़ेगा। बहुत सारे ऐसे छोटा छोटा प्रॉब्लम आप देख सकते हो जो कि आपको इनिशियली नहीं दिखेगा, लगेगा कि या बाइक इज़ कैपेबल, बाइक से आप कुछ भी, किसी भी बाइक से आप कुछ भी कर सकते हो या आप कर सकते हो, बट स्पेसिफिक बाइक होता है, अगर आप उससे यूज़ करो तो अच्छा होगा। लाइक स्ट्रीट के लिए स्ट्रीट बाइक, क्रूजिंग के लिए क्रूज़र बाइक और ऑफ रोडिंग के लिए ऑफ रोडिंग बाइक जैसा कैटेगरी होता है। सो आई होप आपको समझ में आ गया होगा कि FZ is a not a proper off roader, but आप इससे ऑफ रोड कर सकते हो, बट आपको बहुत सारे मॉडिफिकेशंस करना पड़ेगा। सो, अगर आप प्रॉपरली ऑफ रोडिंग करना चाहते हो, go for this kind of off roading bikes like Xpulse और हिमालयन। ये जो FZS वर्जन 3 है ये मेनली रोड ओरिएंटेड बाइक है, सिटी ओरिएंटेड बाइक है, सिटी में चला सकते हो या फिर ओकेशनल हाईवे टूर कर सकते हो, but not good for off roading. Off road कर सकते हो बट थोड़ा बहुत ऑफ रोड ठीक रहेगा, ज़्यादा से ज़्यादा प्रॉपर ऑफ रोड करोगे तो बाइक में बहुत सारे प्रॉब्लम आएगा। जैसे मैंने कहा ये वर्जन 2 का एक्सपीरियंस है मेरा, सो वर्जन 3 में भी सेम है। प्रॉपर ऑफ रोडर हो, अगर आपको प्रॉपरली ऑफ रोडिंग करना है सो गो फॉर एक्सपल्स 200, बहुत ही अच्छा बाइक है। या अगर आपका बजट थोड़ा ज़्यादा है तो आप हिमालयन पे जा सकते हैं, बढ़िया बाइक है। But FZS version 3 mostly city के लिए बेस्ट बाइक है, ज़्यादा से ज़्यादा माइलेज निकलना है, कंफर्टेबल राइड करना है, सो गो फॉर FZ। और मैंने FZ का एक लॉन्ग राइड review का वीडियो भी रिलीज़ किया है, वो आप चेक कर सकते हैं, मैं डिस्क्रिप्शन में लिंक दे दूंगा। सो पार्शियल लॉकडाउन के कारण अभी घर से निकलना पॉसिबल नहीं हो रहा है, सो मैं सोच रहा हूँ कि ऐसे छोटे छोटे टॉपिक के ऊपर इन्फॉर्मेटिव वीडियो बनाया जाए। सो ये पहला वीडियो है, अगर ये वीडियो आपको पसंद आए तो इस वीडियो को ज़रूर लाइक कीजिए, अपने फ्रेंड्स के साथ शेयर कर सकते हैं क्योंकि बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक है और इन्फॉर्मेटिव टॉपिक है। और मेरे चैनल को आप सब्सक्राइब कर सकते हैं, मेरा जो इंस्टाग्राम का अकाउंट है उसका हैंडल मैं डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, आप जाके चेक कर सकते हैं। वहाँ पर आप मुझे फॉलो भी कर सकते हैं, वहाँ पर मैं इंस्टाग्राम पे बहुत सारे फ़ोटोज़ अपलोड करता हूँ, स्टोरीज़ अपलोड करता हूँ। So stay tune for more videos and keep supporting, keep loving. और इस टाइम पे घर पे रहिए, सेफ रहिए, मास्क पहन के बाहर निकले।
और अगर बाइक चला रहे हैं तो हेलमेट ज़रूर पहने। So thank you so much for watching this video. आपसे मिलता हूँ बहुत ही जल्दी एक नया इन्फॉर्मेटिव वीडियो लेके। So till then stay safe, spread love, peace, bye bye.